नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel में। आज हम इस वीडियो में UPSSSC मुख्य सेविका की जो एलिजिबिलिटी है उसके बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पर बहुत से लोगों का डाउट है, जो भी यहाँ पर सब्जेक्ट दिए गए हैं तो कुछ लोगों के पास यहाँ पर उसमें जो है दो साल ही वो सब्जेक्ट एज ए सब्जेक्ट रहा है और तीसरी साल उन्होंने फाइनल ईयर में वो सब्जेक्ट जो है वो छोड़ दिया है। तो इस स्थिति में क्या वो लोग यहाँ पर डीबी के बाद उनका जो फाइनल रिजल्ट है उन्हें उसमें इंक्लूड किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, इसी के संबंध में इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हालांकि अगर हम बात करें तो यहाँ पर बहुत जगह आप लोगों ने देखा होगा, वहाँ पर लोग लगातार बता रहे हैं कि यहाँ पर जो दो साल वाले अभ्यर्थी हैं जिनके पास दो साल एज ए सब्जेक्ट ये रहा है, जो भी वहाँ पर बताया गया है आपका समाजशास्त्र, समाज कार्य, गृह विज्ञान अथवा बाल विकास एवं पोषण संबंधी जो विषय बताया गया है, इस इसमें से अगर कोई भी सब्जेक्ट जो है दो साल रहा है तो वो यहाँ पर उनको बाहर कर दिया जाएगा। तो इस संबंध में हम चर्चा करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम आपको पूरा एकदम डिटेल से बताएंगे और इस वीडियो को देखने के बाद आपको अन्य वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपको ये वीडियो देखने के बाद कंफ्यूज भी नहीं होना है कि आपको लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जब सबसे पहले यहाँ पर बात आई एक साल या दो साल वाले लिए जाएंगे या नहीं लिए जाएंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले कुछ लोगों ने ये यहाँ पर दिखाया कि यहाँ पर इन्होंने बताया कि यह एक आरटीआई है और ये जो है 2022 में जब आपका यहाँ पर भेजा गया था, जब आपका आवेदन हुआ था, आवेदन ऑनलाइन आवेदन भेजा गया था, तभी यहाँ पर जो है इन्होंने आरटीआई किया था। तो यहाँ पर ये बताया कि मुख्य सेविका जो वहाँ से मतलब रिप्लाई आया, इन्होंने पूछा था कि एक साल या दो साल अगर किसी के पास है तो एलिजिबल है या नहीं है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया मुख्य सेविका पद हेतु आवेदन पत्र भरने के लिए यह तीनों वर्ष समाजशास्त्र विषय जो है वो होना चाहिए। तो इसी पर हम आज संपूर्ण चर्चा करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करें तो ये जो है कुछ लोग बता देते हैं, आप लोग वीडियो में देखते होंगे तो बता देते होंगे ये आरटीआई है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा ये आरटीआई नहीं है, ये पीजी पोर्टल पर जो भी अगर आपकी कोई समस्या है, अगर आप कुछ जानना चाहते हैं तो पीजी पोर्टल पर आप एक एक तरीके से ग्रीवेंस डाल सकते हैं, तो उससे यहाँ पर आपका जो है सॉल्यूशन दिया जाएगा। तो यहाँ पर उन्होंने ये बताया है। अब पीजी पोर्टल के बारे में अगर हम बात करें तो पीजी पोर्टल जो है यह एक आरटीआई का किसी प्रकार का पोर्टल नहीं है, मतलब आरटीआई इसमें नहीं होता है। इसका का, जो काम होता है वो कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा समस्याओं का निवारण करना होता है और जल्दी से जल्दी समस्या का निवारण करने का इन पर जो है प्रेशर होता है। तो इसीलिए यहाँ से जो है मैं संतोषजनक बात नहीं मिल पाती है। तो ये इस बात की गारंटी नहीं देता है कि आपका जो इन्होंने ये भेजा है ये बात एकदम हंड्रेड परसेंट सही है। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं ये जो पीजी पोर्टल है उसमें यहाँ पर साफ लिखा है जो आरटीआई से संबंधित मामले हैं बेमुद्दे जिनका निवारण इस पोर्टल पर नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आरटीआई से संबंधित मामले, तो यह आरटीआई नहीं है, पहली बात यहाँ से ये कंफर्म हो गई। अब इसे आप लोग एक हिसाब से छोड़ दीजिए, क्योंकि ये जब आरटीआई है ही नहीं तो हम इसकी बात क्यों माने, जब इसने गारंटी ही नहीं ली है, अपनी बात की ही गारंटी नहीं ले रहा है तो हम इसकी बात क्यों माने।
तो अब चलिए आगे चलते हैं। आगे हम इसकी जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो भी हम आपको दिखा देते हैं। तो एनआईसी इस बात की गारंटी नहीं लेता है कि इस पे जो भी रिप्लाई आएगा वो एकदम हंड्रेड परसेंट सही होगा, वो आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। यहाँ पर साफ दिया गया है NIC accepts no responsibility in relation to the accuracy, मतलब इसकी शुद्धता के बारे में जो एनआईसी है कोई भी यहाँ पर जो अपना है यहाँ पर नहीं लेता है, गारंटी नहीं लेता है। तो अब इसके बाद आप लोग समझ सकते हैं ये तो एक तरीके से ना के बराबर हुआ। अगर कोई इसे आरटीआई मानता है तो मैं कहता हूँ इसे आरटीआई मत मानिए, आरटीआई ये है ही नहीं तो आप मान क्यों नहीं, ये तो पीजी पोर्टल का एक छोटा सा रिप्लाई है और यहाँ पर इसे आप लोग अब छोड़ दीजिए। अब इसके बाद हम बात करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, एक साइड में आप लोग देख सकते हैं, एक साइड में यहाँ पर ये उन्नीस सौ बानवे वाली आपकी नियमावली है और ये आपका नोटिफिकेशन में जो आपकी अर्हता बताई गई है वो है। तो सबसे पहले हम नोटिफिकेशन में अगर अर्हता देखेंगे तो यहाँ पर इन्होंने लिखा है अभ्यर्थी को भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से एक विषय के रूप में समाजशास्त्र, समाजकार्य, गृह विज्ञान अथवा बाल विकास के साथ कला में स्नातक की उपाधि अथवा सरकार द्वारा उसके समकक्ष कोई मान्यता प्राप्त उपाधि रखती हो। तो यहाँ पर ऐसा दिया गया। और यहाँ पर यह भी दिया गया है उत्तर प्रदेश बाल विकास एवं पुष्टाहार अधीनस्थ सेवा नियमावली उन्नीस सौ बानवे यथा संशोधित, मतलब ये जो अगर बीच में संशोधित भी हुई है नियमावली तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर ये जो है भर्ती होगी और उसकी अर्हता जो है निम्न प्रकार इन्होंने दी है जो कि मैंने अभी आपको बताई है। तो यहाँ पर जो भी यहाँ पर सब्जेक्ट बताए गए हैं तो इसी में सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन है। अब ये अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये आपकी नियमावली है उन्नीस सौ बानवे वाली ऑफिशियल नियमावली, और यहाँ पर पद भी आप लोग देख सकते हैं मुख्य सेविका, और यहाँ पर दिया गया है अनिवार्य अर्हता में भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से एक विषय के रूप में, यहाँ पर यही बात समझने वाली है, एक विषय के रूप में समाजशास्त्र, समाज कार्य, गृह विज्ञान अथवा बाल विकास बाल विकास के साथ कला में स्नातक की उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई उपाधि रखती हो, ऐसा यहाँ पर दिया गया है। तो ये आप समझ सकते हैं, ये आपकी बानवे वाली नियमावली है। और यहाँ पर कहीं भी नहीं लिखा है कि यहाँ पर आपका एक साल होना चाहिए, दो साल होना चाहिए या तीन साल होना चाहिए। तो ये जो नियमावली है इसमें साफ रूप से लिखा है कि एक विषय के रूप में होना चाहिए, ऐसा कहीं पर नहीं लिखा है कि आपके पास दो साल ही होना चाहिए या तीनों साल होना चाहिए। तो इसमें आप लोगों को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, अपनी आंखों पर विश्वास कीजिए और किसी के बहकावे में मत आइए। यहाँ पर अगर आपको कोई कह देता है कि ऐसा नहीं है, ये जो जिनके पास दो साल है उन्हें नहीं लिया जाएगा, तो आप अपने आप जब खुद ये देख रहे हैं कि यहाँ पर साफ लिखा है एक विषय के रूप में चाहिए है, तो यहाँ पर आप लोग क्यों परेशान हो रहे हैं। आप यहाँ पर ये जो है हमारे पास ओरिजिनल आरटीआई रिप्लाई है वो आप देख सकते हैं। आरटीआई एक्ट दो हज़ार पाँच के अंतर्गत सूचना उपलब्ध कराए जाने के संबंध में यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। बिंदु संख्या एक व दो के संबंध में सूचना उपलब्ध कराए जाने की अपेक्षा की गई है और वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने किसी ने पूछा है मुख्य सेविका भर्ती 2022 की नियमावली में अंकित योग्यता के पृष्ठ की प्रमाणित प्रतिलिपि उपलब्ध कराएं, तो वो यहाँ पर इन्होंने प्रदत्त सूचना में भेजा है। मुख्य सेविका सीधी भर्ती सेवा नियमावली उन्नीस सौ बानवे में प्रमाणित प्रति संलग्न है जो कि भेजी गई होगी। और यहाँ पर अगर आगे आप लोग देखेंगे, इन्होंने पूछा है अगर किसी आवेदक के पास प्रथम वर्ष और दूसरे वर्ष में सोशोलॉजी है और तृतीय वर्ष में सोशोलॉजी नहीं है, क्या वह आवेदक मुख्य सेविका के लिए योग्य है या नहीं, तो इन्होंने ये पूछा है। तो इसके जवाब में क्या इन्होंने लिखा है, तो लिखा है मुख्य सेविका सीधी भर्ती सेवा नियमावली उन्नीस सौ बानवे के पृष्ठ तीन पर बिंदु संख्या चार पर अंकित है, जो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता है वो इस प्रकार है। भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से एक विषय के रूप में समाजशास्त्र, समाजकर्म, गृह विज्ञान या बाल विकास एवं पोषण के साथ कला में स्नातक की उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष कोई मान्यता प्राप्त उपाधि हो, ऐसा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। मतलब कि यहाँ पर इन्होंने भी एकदम कंफर्म नहीं किया है कि यहाँ पर दो साल वाले ही लिए जाएंगे या तीन साल वाले लिए जाएंगे। तो यहाँ पर अगर यहाँ पर इनका जवाब, यहाँ पर इन्होंने जो कुछ प्रश्न पूछा है, अगर इनका जवाब नहीं में होता तो ये सीधा लिख देते यहाँ पर इन्होंने कि नहीं, इन्हें नहीं लिया जाएगा, दो साल इनके पास है इसलिए नहीं लिया जाएगा। तो यहाँ पर इन्होंने यह ना लिख करके सीधा इन्होंने जो वहाँ पर दिया है नोटिफिकेशन में उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर लिख दिया है। तो अब आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर इस चीज़ से असर नहीं पड़ने वाला है कि आपका मुख्य सेविका में जो है तीनों साल सब्जेक्ट होना चाहिए, तो आप लोगों को इसकी फ़िक्र नहीं करनी है। आपके पास एक साल हो, दो साल हो, तीन साल हो, तो इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। बस आपके पास एक विषय के रूप में ये होना चाहिए। यहीं अगर हम बात करें तो लोअर सबऑर्डिनेट वैकेंसी 2016 में जिसका विज्ञापन आया था, तो वहाँ पर उन्होंने एकदम कंफर्म कर दिया था कि यहाँ पर जो भी अभ्यर्थी होंगे जो यहाँ पर आवेदन करेंगे तो उनके पास तीनों साल जो उन्होंने विषय दिया था तो वो तीनों साल विषय होना चाहिए। जैसे आप लोग देख सकते हैं वैज्ञानिक सहायक जो पोस्ट है भौतिक की, तो यहाँ पर इन्होंने साफ कर दिया है किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय तथा संस्थान से भौतिक शास्त्र अब्लिक विधि विज्ञान के साथ भौतिक शास्त्र में विशिष्टता, तो यहाँ पर आप साफ समझ सकते हैं इन्होंने यहाँ पर साफ लिख दिया है कि भौतिक शास्त्र में विशिष्टता, मतलब यहाँ पर इन्होंने स्पेशल बोल दिया है कि भौतिक शास्त्र होना ही चाहिए। तो इसका मतलब है ये तीनों साल के लिए बोल रहे हैं, विशिष्टता शब्द इसीलिए प्रयोग किया गया है। और हमारा जो विज्ञापन है मुख्य सेविका का, उसमें क्या बोला गया है, तो उसमें बोला गया है एक विषय के रूप में। तो यही बात यहाँ पर समझने वाली है। अगर यहाँ पर किसी प्रकार से विशिष्टता शब्द हमारे नोटिफिकेशन में आता तो हम समझ सकते हैं कि ये जो है तीनों वर्ष वाले इसमें ले गए जाएंगे। चूँकि 2016 वाली जो आपकी भर्ती हुई है, जो यहाँ पर आपकी ये भर्ती हुई है, तो यहाँ पर लिए भी गए हैं जिनके पास तीन साल एज ए सब्जेक्ट रहा है तो उन्हें ही यहाँ पर लिया गया है। लोअर सबॉर्डिनेट आपकी ये 2016 की वैकेंसी थी, तो फाइनल ईयर तक जिनका सब्जेक्ट रहा था उन्हीं को लिया गया है। यहाँ यहाँ पर जो है इन्होंने साफ कर दिया था कि दो साल वाले यहाँ पर नहीं लिए जाएंगे, दो साल वाले नहीं लिए गए। इन्होंने यहाँ पर विशिष्टता शब्द प्रयोग कर दिया, इसका मतलब तीन साल वाले लिए जाएंगे, इसीलिए यहाँ पर तीन साल वाले लिए भी गए हैं। आप लोग इसमें भी देख सकते हैं वैज्ञानिक सहायक की जो पोस्ट है इसमें भी इन्होंने साफ ही लिखा है कि किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय अथवा संस्थान से रसायन शास्त्र या विधि विज्ञान के साथ रसायन शास्त्र में विशिष्टता, मतलब रसायन शास्त्र आपके पास तीनों ईयर होना चाहिए, ऐसा यहाँ पर आप लोग साफ देख सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने आपको पूरा ये डिटेल में समझाने की कोशिश की। तो यहाँ पर विशिष्टता मतलब स्पेशल तरीके से इन्होंने बोल दिया है कि इसमें जो है आपको एक जो है होना ही चाहिए तीनों साल, लेकिन मुख्य सेविका में एक विषय के रूप में इन्होंने मांगा है, तो यहाँ पर यह ज़रूरी नहीं है कि आपके पास तीनों साल हो। अब बाकी रही बात, अगर हम बात करें तो इसी उन्नीस सौ बानवे वाली आपकी जो नियमावली है तो इसके तहत अभी बहुत से मुख्य सेविका ऐसे जो है लोग हैं वो जो अभी यहाँ पर ऑलरेडी जॉब इसमें कर रहे हैं मुख्य सेविका में, और कुछ लोग कह रहे हैं कि इसके बाद संशोधित हुई है। तो यहाँ पर आपका जो वैकेंसी आया है तो उन्नीस सौ बानवे की नियमावली और ब्रैकेट में अगर आप लोग नोटिफिकेशन में देखेंगे तो वहाँ पर यह था संशोधित भी लिखा है। तो यहाँ पर जब आपकी 2001 में लगभग वैकेंसी आई थी, तो जो कि आपकी 2005 में लगभग फाइनल हुई थी, तो वो भी वैकेंसी इसी के अकॉर्डिंग, इसी नियमावली के अकॉर्डिंग ही हुई थी। इसमें कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, चूँकि ऑलरेडी यहाँ पर कार्य कर रहे हैं मुख्य सेविका के बहुत से लोग, तो यहाँ पर इसमें कुछ ऐसा चांस बनता ही नहीं है कि दो साल वाले यहाँ पर बाहर किए जाएंगे। जिनके पास भी दो साल एज ए सब्जेक्ट रहा है तो उन्हें परेशान होने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। तो आप लोगों को परेशान नहीं होना है, कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं होने वाली है। आप लोगों का डीबी भी होगा, फाइनल रिजल्ट भी आएगा और यहाँ पर आपको फाइनल रिजल्ट में इंक्लूड भी किया जाएगा। I hope आप लोगों को ये जो है पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। और बाकी अगर हम बात करें तो अगर आप लोग खुद अपने हिसाब से समझ सकते हैं कि यहाँ पर दो साल वाले ऑलरेडी बहुत से आपके हो सकता है जान पहचान में या संबंध में कोई हो जो यहाँ पर मुख्य सेविका में वर्तमान में कार्यरत हो, अगर वहाँ से आप पता करेंगे तो वहाँ से भी आपको यह जानकारी मिलेगी। मैंने भी पता किया बहुत जगह से, तो मुझे भी यह जानकारी मिली कि वर्तमान में दो साल जिनके पास एज ए सब्जेक्ट रहा है तो वो भी यहाँ पर कार्यरत हैं। तो इस संबंध में हमें परेशान नहीं होना है। अभी आपसे कोई प्रश्न पूछा जाए, जैसे अभी आपसे कोई प्रश्न पूछे, अगर मान लो आपने कंपटीशन की तैयारी की है तो रीजनिंग वगैरह लगाते होंगे, तो अगर आपसे यहाँ पर प्रश्न पूछा जाए कि अगर पिछली भर्ती में जो ये उन्नीस सौ बानवे वाली नियमावली है तो उसके तहत अगर कोई मुख्य सेविका के जो भी कैंडिडेट हैं जो अभी वर्तमान में कार्य कर रहे हैं, तो क्या अगर उसी नियमावली के अंतर्गत दोबारा भर्ती होती है उसी नियमावली के अंतर्गत, तो क्या यहाँ पर दो साल वाले वहाँ पर ऑलरेडी कर रहे हैं तो क्या यहाँ पर नहीं करेंगे? तो ये जाहिर सी बात है करेंगे। तो ये तो मतलब एक तरीका तार्किक रूप से अगर अगर आप समझेंगे तो यहाँ पर ये आप लोगों को समझ में आ जाएगा। अब कुछ लोग यहाँ पर इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज हैं कि यहाँ पर उन्होंने लिख दिया है उपाधि, तो यहाँ पर उपाधि लिखा है ये मानते हैं, लेकिन उपाधि का मतलब ये नहीं होता है कि आपके पास तीनों साल होना ही चाहिए। ये आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन जो आपका होता है तो उसी में एकदम ये इस तरीके से आप समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पर इन्होंने नोटिफिकेशन दिया है तो इन्होंने विशिष्टता शब्द प्रयोग कर दिया, वहाँ पर उन्होंने ये भी लिख दिया है कि एक विषय के रूप में होना चाहिए और यहाँ पर कला में होना चाहिए, तो ये भी उन्होंने बोला है। हालांकि बीएससी वालों का क्या रहेगा इस पर भी एक जल्द वीडियो आएगा, तो वो आप लोग वीडियो देखना बिल्कुल मत भूलेगा, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में बताइएगा।